हेलो दोस्तों, हमारे देश में बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसा सपना होता है कि या तो वो IAS ऑफिसर बन पाए या फिर वो सरकारी नौकरी की किसी बड़ी पोस्ट पे आ पाए। तो दोस्तों, आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज हम बात करेंगे IAS ऑफिसर कैसे बने। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बाजू में लगे बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं बेसिक से। IAS भारत के सर्वश्रेष्ठ पदों में से एक माना जाता है। इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए लाखों स्टूडेंट हर साल एग्ज़ाम देते हैं दोस्तों, लेकिन सिर्फ कुछ गुने चुने स्मार्ट स्टूडेंट ही इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाते हैं। और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको IAS एग्ज़ाम की कुछ भी जानकारी नहीं होती, फिर भी एग्ज़ाम देने बैठ जाते हैं और वो वहाँ से निराश होकर ही लौटते हैं। इसलिए कहा जाता है कि किसी भी तरह की एंट्रेंस एग्ज़ाम देने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी ले लेनी चाहिए। आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि IAS क्या होता है। दोस्तों, अगर आपने भी IAS या यूपीएससी के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम दी है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि IAS ऑफिसर क्या है। IAS का फुल फॉर्म है इंडियन एडमिनिस्ट्रेट सर्विस है, जिसके हम भारतीय प्रशासनिक सेवा यानी IAS भी IAS भी कहते हैं। हर साल यूपीएससी कंडक्ट करती है कि करीब 24 सर्विसेज के लिए एग्ज़ाम यूपीएससी कंडक्ट करती है, जिसमें IAS, आईपीएस, आईआरएस इत्यादि यूपीएससी में IAS एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आपको अलग-अलग जोन में भेजा जाता है, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट, एसडीएम इत्यादि और भी कई सारे पोस्ट होते हैं जो आपको IAS एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद दिया जाता है। हर IAS ऑफिसर का काम अपने अपने जोन में अलग-अलग होता है। आइए अब जानते हैं कि कौन-कौन IAS ऑफिसर बन सकता है। तो दोस्तों, कौन-कौन IAS ऑफिसर बन सकता है, इसके लिए आपको कैंडिडेट इंडिया या नेपाल या भूटान का होना चाहिए। आप ग्रेजुएट होने चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप IAS बनना चाहते हैं। आपकी उम्र 21 से 32 साल होनी चाहिए जनरल स्टूडेंट के लिए, और इस कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए सिर्फ 6 बार ही एग्ज़ाम को दिया जा सकता है, यानी कि आप 6 बार ही एग्ज़ाम दे पाएंगे अगर आप जनरल कैटेगरी से। एससी एसटी के लिए उम्र 21 से 37 साल तक होनी चाहिए। इस कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए कोई एग्ज़ाम अटेम्प्ट लिमिट नहीं है, वो जितनी बार चाहिए ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। ओबीसी वालों के लिए 21 से 35 साल तक उम्र होनी चाहिए और इस कैटेगरी के स्टूडेंट 9 बार अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी कि 9 बार एग्ज़ाम दे सकते हैं। फिजिकली डिसेबल यानी कि हैंडीकैप पर्सन जो होते हैं उनके लिए उम्र 21 से 42 साल तक की एज रखी गई है और इस, इस कैटेगरी में जनरल और ओबीसी के लिए कुछ नो अटेम्प्ट, कुल 9 अटेम्प्ट दिए गए हैं और एससी एसटी के लिए कोई लिमिट नहीं है, आप जितनी बार भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, जितनी बार आप चाहें। जम्मू एंड कश्मीर डोमिसिल में जनरल के लिए एज लिमिट सैंतीस ईयर है और ओबीसी के लिए चालीस साल और एससी एसटी के लिए बयालीस साल और फिजिकल हैंडीकैप के लिए पचास साल तक रखी गई है। डिसेबल सर्विसमैन और डिसेबल फॉर्म ड्यूटी कैंडिडेट के लिए जनरल सैंतीस years, OBC thirty eight years, SC ST चालीस ईयर्स रखी गई है और लिमिट सेम है। अब दोस्तों जानते हैं कि IAS Officer बने कैसे। अगर आपको IAS Officer बनना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको बारहवीं की परीक्षा पास करनी होगी, यानी कि आपको बार पास होना चाहिए। अगर आप अभी स्कूल में है तो किसी भी स्ट्रीम से, चाहे वो साइंस हो, कॉमर्स हो या फिर आर्ट्स हो, बस आपको सबसे पहले बारहवीं पास करनी है, जो कि आप किसी भी फॉर्म्स में कर सकते हैं। जैसे ही आप बारहवीं पास कर ले, इसके बाद अब आपको अपने हिसाब से जिस भी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है उसमें अपना ग्रेजुएशन यानी कि डिग्री पूरी करनी है। एक IAS Officer बनने के लिए ग्रेजुएट होना बेहद ज़रूरी है, तभी आप यूपीएससी की सिविल सर्विस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। बिना ग्रेजुएशन या डिग्री के आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते। जैसे ही आप ग्रेजुएशन पूरी हो जाए तो इसके बाद यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करना होगा, या फिर आप चाहे तो फाइनल ईयर में भी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप IAS, IPS, IRS जैसे एग्ज़ाम देने हैं तो सभी के लिए आपको यूपीएससी एग्ज़ाम देना होगा, क्योंकि यूपीएससी ही इन एग्ज़ाम को कंडक्ट करता है और ये सब मुश्किल एग्ज़ाम्स है, तो आपको ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ेगी, आपको ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ेगी। जैसे ही आप यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर देते हैं, इसके बाद आपको तीन मेन एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा। सबसे पहला होता है प्राइमरी एग्ज़ाम, दूसरा द मेन एग्ज़ाम और तीसरा होता है इंटरव्यू। यूपीएससी एग्ज़ाम में अप्लाई करने के लिए अब आपको सबसे पहला एग्ज़ाम क्लियर करना होगा, जिसका नाम है द प्राइमरी एग्ज़ाम. इसमें दो पेपर होते हैं और दोनों ही ऑब्जेक्टिव वाले सवाल होते हैं, यानी कि चार चार ऑप्शन वाले। तो दोनों पेपर पे 200-200 के होंगे। तो नेक्स्ट राउंड में जाने के लिए आपको इस एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा, जो कि बेहद ज़रूरी है IAS Officer बनने के लिए। जैसे ही आप पहले एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद अब आपको मेन एग्ज़ाम क्लियर करना होगा, जो कि बहुत ही मुश्किल होता है। इसमें आपको टोटल नाइन पेपर देने होंगे, जिसमें आपको राइट हैंड के साथ साथ इंटरव्यू भी देना होता है। ये थोड़ा मुश्किल होता है, तो इस एग्ज़ाम को बहुत कम लोग क्वालिफाई कर पाते हैं। तो अगर आपको आईपीएस ऑफिसर बनना है तो आपको अच्छे से पढ़ना होगा, एग्ज़ाम में टॉप मार्क्स लाने होंगे। जैसे ही आपके दोनों राउंड क्लियर हो जाए, उसके बाद अब आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है, जो कि करीब पिस्तालीस मिनट तक का होता है। आपको इंटरव्यू क्लियर करना होगा। यहाँ पर कई इंटरव्यू लेने वाले पैनल होते हैं जो आपको काफ़ी मुश्किल और ट्रिकी सवाल पूछते हैं, तो आपको इसके लिए तैयार रहना होगा और आपको इस राउंड को भी क्लियर करना होगा, तभी आप IAS Officer बन पाएंगे। तो इस तरह आप एक IAS Officer बन जाएंगे। लेकिन याद रहे, ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको हो सकता है अलग से ट्यूशन लेना पड़े अगर आप सेल्फ स्टडी करके एग्ज़ाम पास करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। याद रहे, ये एग्ज़ाम इंडिया का सबसे मुश्किल एग्ज़ाम माना जाता है। अगर आप वाकई में आईएएस एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं तो ध्यान लगाकर आप पढ़िए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए और नए वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट कीजिए।